Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे फुटबॉल लिली के बारे में, जो कि एक बल्ब से ग्रो किए जाने वाला plant है। पूरे साल हरा भरा रहता है, लेकिन सर्दियां आने पर इसकी कंडीशन कुछ इस तरह की हो जाती है। और फ्लावरिंग सीजन जो है वो मोस्टली होता है अप्रैल के बाद से, मई जून जुलाई ये कभी भी फ्लावर्स दे देता है। तो फ्लावरिंग की वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, वीडियोस ज़रूर चेक कीजिए। और बंदर ने भी इसको थोड़ा सा नुकसान किया है, क्योंकि सर्दियों में कुछ खाने के लिए तो मिलता नहीं है। हमारे यहाँ पर एक सीरस का बहुत बड़ा पेड़ है जिस पर फलियाँ आती हैं, तो बंदर उसको खाने आ जाते हैं, तो उनसे उसका पेट भर जाता है। लेकिन कभी-कभी हमें परेशान करने के लिए और मस्ती करने के लिए टेरेस गार्डन में भी आते हैं और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी कर जाते हैं। तो उन्होंने ट्राई किया होगा इसको कट करना, तो सोचा होगा इसमें तो कुछ है नहीं, फिर छोड़ दिया। तो हमें बुरा इसलिए नहीं लगा क्योंकि अब इसका सीज़न ऑफ हो रहा है और ये पत्तियां तो वैसे भी अब पीली होकर झड़ ही जानी हैं। तो कंडीशन आप देख सकते हैं, जितनी भी लीव्स हैं वो इस तरह की सर्दियों में हो जाती हैं। तो ये बारह इंच के गमले में मदर बल्ब हैं और ये पीछे एक वेस्ट पॉली बैग में जितने भी बेबी बल्ब हैं वो सभी एक साथ लगा दिए थे, उसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो गई। तो जो मदर बल्ब हैं उनके जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी हेल्दी होती हैं और बेबी बल्ब आप देख ही सकते हैं कि पत्तियां भी काफ़ी छोटी हैं और अभी थोड़ी ग्रीन भी हैं। तो इन मदर बल्ब का टाइम तो पूरा हो चुका है। आप चाहें तो इनको ऐसा का ऐसा उठाकर साइड में रख सकते हैं। और हमने पहले भी कहा है कि जैसे ही पत्तियां पीली होनी शुरू हो जाएं फुटबॉल लिली की, तो आप उसमें पानी देना बंद कर दीजिए। जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि मिट्टी जो है ड्राई है, हमने इसमें पानी देना बंद कर दिया था। और आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं जैसे कि हमने लास्ट ईयर भी वीडियो शेयर की थी, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी अगर आपको इसको अभी कट नहीं करना है। लेकिन अभी हम इसको ऐसे ही रखने वाले थे, लेकिन फिर काफ़ी व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं कि इसको क्या अभी हम इसको मिट्टी से बाहर निकाल दें बल्ब को, क्योंकि अब हमारे प्लांट्स तो बेकार हो गए हैं और वो पॉट को वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, यानी कि उसका रीयूज़ करना चाहते हैं। तो वो सोचते हैं कि इन बल्ब को अब बाहर निकाल दें। तो ऐसा आप कर सकते हैं, जैसे कि जब पत्तियां पीली हो जाएं तो इसको आप बाहर निकाल कर रेस्ट करने के लिए रख सकते हैं, क्योंकि थोड़े दिन बाद तो वैसे भी हमें इनको रेस्ट करने के लिए बाहर निकालना ही होगा। लेकिन काफ़ी व्यूअर्स ये भी पूछते हैं कि हम इनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं और हम इनको रिपोर्ट भी नहीं करना चाहते हैं, तो क्या इसको ऐसा ही रखे रहने दें? तो आप इसको ऐसे भी रखे रहने दे सकते हैं और अपने आप ही लगभग अप्रैल के आसपास इसमें दोबारा से ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। बस रिपॉटिंग का फ़ायदा ये होता है रीग्रो करने का बल्ब कि हम नया पॉटिंग मिक्स प्लांट्स में या बल्ब में दे सकते हैं, तो उससे और भी अच्छा हम पॉट का ड्रेनेज सिस्टम भी सही कर सकते हैं दोबारा से सीज़न में। तो इसीलिए इनको बाहर निकाल कर थोड़े दिन रेस्ट कराना ज़रूरी होता है। मान लीजिए ओवर मॉइस्चर है सॉइल में तो वो भी थोड़ा ठीक हो जाएगा। तो अभी निकालने का तरीका पॉट से ये है कि जैसे कि हमें पहले से ही पता है, जब हमने प्लांट्स ग्रो किए थे, ये बल्ब लगाए थे, तो हमने देखा था कि इसमें पाँच बल्ब हमने किस किस तरफ लगाए हैं। तो उसी तरह से सबसे पहले साइड से मिट्टी को हटाना शुरू करते हैं और फिर अपने आप ही ये बल्ब दिखाई देने लगते हैं, क्योंकि इनकी टिप जो है वो आपको एकदम से ही दिखाई दे जाएगी। तो फिर इसको सबसे ज़्यादा ध्यान इसलिए रखना है क्योंकि ये बल्ब में कट लग सकता है इनको बाहर निकालते समय। तो थोड़ा इस तरह से देखिए, पहले आप देख लीजिए जैसे ज़मीन से कीमती चीज़ें निकाली जाती हैं बिना उन्हें नुकसान किए, बिल्कुल वैसे ही हम प्लांट्स लवर को प्लांट्स को बाहर निकालना चाहिए, जिससे हमारे प्लांट्स की रूट्स या जो बल्ब हैं वो बिल्कुल भी बेकार ना हो, उसमें कट ना आए। वैसे तो ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी जब प्लांट्स हेल्दी हैं, बल्ब हेल्दी हैं, तो उनको बिना कट के ही हम बाहर निकाल सकते हैं, तो क्यों ना निकाला जाए। तो इसको हमने ऐसा का ऐसा निकाला, साइड से मिट्टी हटा दी और देखिए रूट बाउंड पूरा है तो ये रूट्स के साथ ही बाहर आ जाएगा। और इनकी जो रूट्स होती हैं इसमें ऑलरेडी वाटर होता है। जितने भी बल्ब वाले प्लांट हैं, बल्ब में तो वाटर होता ही है, लेकिन जो उनकी रूट्स होती हैं उसमें भी वाटर होता है। इसीलिए हम आपसे बार-बार कहते हैं कि रूट्स और बल्ब के लिए आपको प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है। बल्ब वाले प्लांट्स में या ट्यूबर वाले या जो भी कॉर्न वाले प्लांट्स होते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना होता। मिट्टी आप देख सकते हैं बहुत ही हल्की नमी है, क्योंकि काफ़ी दिन से हमने इसमें पानी देना बंद कर दिया था, लेकिन मिट्टी के अंदर ऑलरेडी नमी रहती ही है। इसीलिए हम आपसे बार-बार कहते हैं कि ऊपर से ड्राई मिट्टी हो तो ये नहीं करना चाहिए कि बहुत सारा पानी दे दिया, हल्का सा स्प्रे करके अपर लेयर को भी आप उसको हल्का सा वेट कर सकते हैं, गीला कर सकते हैं। अब एक एक करके हम सारे बल्ब को अलग कर लेते हैं, क्योंकि इनकी जो रूट्स हैं आपस में सारी कनेक्ट हो जाती हैं, क्योंकि एक ही मिट्टी में लगे होते हैं, तो फिर इस तरह से इनको अलग कर लेते हैं। इस बार आपको ज़्यादा बेबी बल्ब देखने के लिए नहीं मिलेंगे, क्योंकि एक पॉट में हमने पाँच बल्ब लगाए थे। आपको एक पॉट में कम से कम तीन बल्ब लगाने चाहिए अगर हेल्दी हैं, और ज़्यादा हेल्दी नहीं है तो चार लगा सकते हैं, क्योंकि इनको भी फैलने के लिए जगह चाहिए होती है, तभी बेबी बल्ब सही से बनेंगे। और बेबी बल्ब तब भी बनते हैं जब आप उसको मिट्टी को थोड़ा ड्राई रखते हैं, यानी कि अगर बहुत ज़्यादा नमी देंगे आप प्लांट में तो उसमें बेबी बल्ब भी नहीं बनेंगे। लेकिन हमें बेबी बल्ब की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास काफ़ी ज़्यादा बल्ब हैं। तो दूसरे पॉट में से भी इसी तरह हमने वो जो बल्ब हैं बाहर निकाल लिए हैं, इसमें भी पूरा रूट बाउंड इसका हुआ है, तो ये भी एक साथ बाहर आ गया है। ज़्यादा बेबी बल्ब ना मिलने का एक कारण ये भी है कि हमने बल्ब को जल्दी बाहर निकाल लिया है, क्योंकि नॉर्मली हम जब इसकी पूरी पत्तियां अपने आप गिर जाती हैं तो इनको साइड में रख देते हैं और लगभग दिसंबर के बाद जनवरी के एंड में हम इनको बाहर निकालते हैं या फरवरी में। लेकिन फिर भी इस बार जल्दी बाहर निकाल लिया है तो जो बेबी बल्ब हैं वो ज़्यादा ग्रोथ अभी नहीं कर पाए हैं, क्योंकि जब प्लांट की जो पत्तियां पीली होकर गिर जाती हैं, प्लांट का डोरमेंट सीज़न होता है, लेकिन फिर भी जो बल्ब है वो बेबी बल्ब साइड से बनाता रहता है, उसमें ग्रोथ थोड़ी-थोड़ी होती रहती है, तो वो बेबी बल्ब थोड़े बड़े हो जाते हैं जब हमने उनको फरवरी में बाहर निकालना होता है। लेकिन अभी जल्दी बाहर निकाल लिया है, इसीलिए आपको ज़्यादा इसमें बेबी बल्ब नहीं दिखाई देंगे। दूसरा कारण ये भी है। तो अभी बाद में इनको दिखाएंगे कि कितने बेबी बल्ब हमारे इन बल्ब में बन चुके हैं।
एक बात और है कि जब तक बल्ब हेल्दी नहीं होगा तब तक उसमें बेबी बल्ब भी नहीं बनेंगे थोड़ा, क्योंकि जब कोई प्रोड्यूस करता है एक बल्ब दूसरा बल्ब, तो वो तभी प्रोड्यूस करेगा जब वो भी हेल्दी होगा। और बेबी बल्ब को जो हेल्दी बल्ब बनने में थोड़ा समय लग जाता है, लगभग एक साल तो कम से कम लगता ही है, ज़्यादा से ज़्यादा और भी टाइम लग सकता है अगर आपने सही से देखभाल नहीं की है। बल्ब वाले plant में नमी कम ही होनी चाहिए, तभी plant और बल्ब दोनों अच्छी ग्रोथ कर पाएंगे। अब देखिए जितने बल्ब हैं, एक में फर्स्ट वाले में कुछ नहीं है, सेकंड वाले में एक बल्ब बना है और थर्ड वाले में देखते हैं इसमें नहीं है कोई भी बल्ब। और फोर्थ वाले में देखिए इसमें एक साइड में बना है और एक इधर की तरफ है, तो ये काफ़ी हेल्दी हैं दोनों ही, एक से दो बन गए हैं इसमें तीन, और इसमें भी साइड में दो बल्ब बने हुए हैं। और नेक्स्ट में देखते हैं कि इसमें एक छोटा सा है जो कि अभी ग्रोथ कर जाएगा, और नहीं भी करा तो इसको हम जब ग्रो करेंगे तब इनको अलग करना होता है, क्योंकि अगर आप मदर बल्ब के साथ बेबी बल्ब ही लगा देंगे ऐसा का ऐसा, तो जो सारा पोषण है रूट से दोनों में डिवाइड हो जाएगा, बट जाएगा, तो जो मदर बल्ब है वो आपका अच्छा फ्लावरिंग नहीं कर पाएगा, या फिर हो सकता है कि वो बिल्कुल भी फ्लावरिंग ना कर पाए, क्योंकि जो दोनों का पोषण है जो रूट्स, अ, मिट्टी से लेंगी या खाद से लेंगी तो वो दोनों में बट जाएगा। तो कोशिश कीजिए कि जब भी आप मदर बल्ब ग्रो करते हैं तो बेबी बल्ब उसमें से हटा दीजिए और उनको अलग ग्रो कीजिए, जैसे कि हमने पॉली बैग में ग्रो किया हुआ है। आपको रिलेटेड वीडियोस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो अभी हम इन बल्ब को लगभग चार पाँच दिन ऐसे ही खुले में रखे रहने देंगे, सूखी जगह पर कहीं रूम में भी रख सकते हैं आप, धूप में नहीं रखना है। जैसे हम प्याज को रखते हैं बिल्कुल ऐसे ही रख सकते हैं। और जब इसके ऊपर का मॉइस्चर थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी जो ओवर मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा, तब इसको न्यूज़पेपर में ऐसा का ऐसा रैप कर देंगे। बिल्कुल बंद नहीं करना है, थोड़ा सा न्यूज़पेपर खुला रहने दीजिएगा। आप चाहें तो वीडियो भी इस पर हम शेयर कर सकते हैं किस तरह से रखना है। और फिर इसको लगभग मार्च अप्रैल तक ऐसे ही रेस्ट करने देंगे और फिर लगभग अप्रैल में हम इनको ग्रो करेंगे। तो जब ग्रो करेंगे तब आपसे शेयर करेंगे। वैसे आप लास्ट ईयर की वीडियोस चेक कर सकते हैं। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.